Hello friends, welcome to swing trade. Friends, अभी जो ये जो वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ, ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, ये best stock to buy now के लिस्ट में है। तो इसमें क्या है कि इसमें काफ़ी सारा स्टॉक है जो कि मैंने पहले से वीडियो बना के रखा हुआ है, लेकिन वो स्टॉक क्या है, अभी आज के डेट पे वो स्टॉक अभी मूव नहीं हुआ है, उसी स्टॉक उसी प्राइस रेंज पे घूम रहा है, तो उसी स्टॉक को अभी हम बाय कर सकते हैं। वो लिस्ट में आपको बताऊंगा, काफ़ी सारा स्टॉक है। और बाकी जो कुछ स्टॉक जो मैं बता रहा हूँ जो कि ऑलरेडी भाग चुका है, पाँच परसेंट दस परसेंट भाग चुका है, पाँच परसेंट सात परसेंट आठ परसेंट भाग चुका है, वो प्राइस रेंज से जो बताया हुआ प्राइस मैंने बताया था उसी रेंज से ऑलरेडी भाग चुका है। तो मैं आपको तो वही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, वो स्टॉक को अभी बाय मत कीजिए, क्योंकि ऑलरेडी वो रनअप दे चुका है। तो उस पर अगर आप अभी एंट्री लेंगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा, तो उसका टारगेट जो रहेगा अभी और बहुत कम टारगेट रहेगा। तो इसीलिए मैं आपको यही स्टॉक बताना चाह रहा हूँ जो स्टॉक ऑलरेडी जिस प्राइस रेंज पे मैंने बताया था उसी प्राइस रेंज पे घूम रहा है, मतलब अकोमुलेशन में चल रहा है, तो उसी, अ, मतलब उसी को अगर अभी लेके चलेंगे तो हमें आने वाले टाइम पे अच्छा मुनाफा हो सकता है। ओके फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पहले जैसे कि मैंने बताया था आपको कि यहाँ पे एच डी एफ सी का मैंने वीडियो बनाया था, ये स्टॉक अभी मत लीजिए क्योंकि ऑलरेडी ये रन अप दे चुका है एट परसेंट। अभी ये स्टॉक जो है बाटा है, इसको भी अभी, अम, अभी करंट मार्केट प्राइस में बाय मत कीजिए क्योंकि ऑलरेडी रन अप दे चुका है। अगर आपके पास में है, आपने, अ, बाय करके रखा हुआ है तो टारगेट प्राइस तक इंतजार कीजिए, अभी एग्जिस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। जिसको फ्रेश न्यू एंट्री लेना है उनके बारे में मैं बता रहा हूँ, उस स्टॉक में अभी एंट्री मत लीजिए। वो हुआ, एस्कर्ट हुआ और कोटक महिंद्रा हुआ, ये सब रन अप रन अप में आ चुके हैं, तो इसलिए उस स्टॉक में मत लीजिए। अभी मैं जो स्टॉक अभी बताने जा रहा हूँ ये अभी उसी लिस्ट में है, मतलब ऑलरेडी मैंने वीडियो बना चुका हूँ, उसी का ही लिस्ट में मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। ओके फ्रेंड्स, अभी चलिए उस लिस्ट में आप पेट्रोनेट को अभी लेके चल सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अभी देखिए जो पेट्रोनेट स्टॉक है अभी बिल्कुल सपोर्ट प्राइस में चल रहा है। मैंने जो प्राइस बताया हुआ था वो तब से उसी प्राइस रेंज पे घूम रहा है, मतलब उससे उसी प्राइस रेंज पे घूम रहा है, इसी सपोर्ट प्राइस पे घूम रहा है। तो इसीलिए मैं आपको वही बताना चाह रहा हूँ, जैसे कि आपको फ़ायदा होगा, आपको नुकसान नहीं होगा। मैं आपको, आपको कैसे बेनिफिट होगा उसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको लॉस हो। मैं ये नहीं चाहता हूँ कि आपको लॉस हो। ओके, तो ये प्राइस पे आप बाई करके चलिए। अगर शॉर्ट टर्म के लिए लेना है तो आप टारगेट नोट करके चलिए टू फोर्टी एट, टू फोर्टी एट आप एक बार नोट करके रख लीजिए, क्योंकि बार बार फिर आप उस टाइम पे जीटीटी लगाना पड़ेगा, फिर जीटीटी लगा के रख देंगे ताकि आपको तकलीफ भी नहीं होगा। क्योंकि काफ़ी सारा फ्रेंड्स उस टाइम पे जब रन अप होता है उस टाइम पे पूछते हैं कि सर कौन सा प्राइस में निकलना है। आप अभी नोट करके रख लीजिए। अभी जो नेक्स्ट इसका जो टारगेट रहेगा टू सेवेंटी थ्री रहेगा, जो कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा तीन महीना तक लग सकता है, सही है, तीन चार महीना तक लग सकता है। ये टू सेवेंटी थ्री का जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा मिड टर्म का, जो फर्स्ट जो पहला जो टारगेट रहेगा आपका ये आपका पहला टारगेट है जो कि सिक्सटीन परसेंट मिल सकता है दो तीन महीने के अंदर। ओके फ्रेंड्स, अभी जो नेक्स्ट है, अभी वेक्टर है, मिसेस वेक्टर है, उसके लिए वीडियो मैंने बनाया था कल। ये जो भी मैं स्टॉक आपको डिस्कशन कर रहा हूँ उसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में दे दूंगा, आप देख लीजिएगा ताकि आपको पता चल जाएगा। अभी देखिए मिसेस वेक्टर के बारे में मैंने दो दिन पहले वीडियो बनाया था, तो यहाँ पे ये बिल्कुल सपोर्ट प्राइस पे चल रहा है। अब ये आप इसी सपोर्ट प्राइस पे बाई करके चलिए। ओके, अभी ये जो करंट मार्केट प्राइस है, आप करंट मार्केट प्राइस पे बाई करके चलिए, ठीक है। उसका जो पहला जो टारगेट आपका रहेगा जो एक महीने के अंदर मिल सकता है, ठीक है, किस बेस पे बता रहा हूँ वो वीडियो में देखिए आपको पता चल जाएगा। आप वो वीडियो को रेफर कीजिए ताकि आपको पता चल जाएगा कि किस बेस पे मैं बता, बता रहा हूँ कि एक महीने में इतना टारगेट आपको मिल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए ये एक महीने के अंदर में आपको पंद्रह परसेंट का गेन मिल सकता है। इससे बेहतरीन गेन और क्या हो सकता है। अगर आप छः महीना तक इंतज़ार करेंगे, छः महीने के अंदर में आपको ये गेन मिलेगा, पूरा ये हाई प्राइस पे जाएगा स्टॉक, ठीक है, उसी टाइम पे आप निकल जाइए। ओके, आप छः महीना नहीं तो फिर एक साल इंतज़ार कीजिए, क्या है फिफ्टी फोर परसेंट का गेन है। अगर छः महीना क्या एक साल अगर इंतज़ार करना है तो मेरे लिए तो बहुत बढ़िया है, मैं भी एक साल तक इंतज़ार कर सकता हूँ, कोई मुश्किल नहीं। फिफ्टी फोर परसेंट का गेन है दोस्त। ओके फ्रेंड्स, अभी जो ये सारे वीडियो आप देखेंगे उससे तो आपको पता चलेगा, क्योंकि मैं टारगेट बता रहा हूँ, यहाँ पे बाइंग लेवल बता रहा हूँ, तो उस हिसाब से इसका फंडामेंटल सॉरी मैं बता नहीं सकता हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, फिर आप बोलेंगे वीडियो लंबा हो गया। तो आप वहाँ से थोड़ा सा रेफर कर लीजिए, क्योंकि आप देखिए आप पैसा इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, अगर आप थोड़ा थॉरोली थोड़ा सा एनालिसिस नहीं करेंगे तो फिर आप पैसे के मामले में मामले में फिर हम मोबाइल लेने जाते हैं, दस बार एक मोबाइल दुकान में ढूंढते हैं, सौ रुपये के लिए हम इतना सारा बार्गेनिंग करते हैं, लेकिन जहाँ पे हम दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हैं, वहाँ पे अगर आधा घंटा टाइम नहीं दे सकते हैं तो फ्रेंड्स फिर सॉरी आपको कभी भी मुश्किल हो सकता है, क्योंकि जब पैसे इन्वेस्ट करने जा रहे हैं थोड़ा सा आप सोच समझ के इन्वेस्ट कीजिए, ताकि इसका फाइनेंशियल कंडीशन भी देखिए, क्योंकि ऐसा नहीं कि मैं कुछ झूठ बोल के आपको फंसा रहा हूँ, आप फिर बाद में फंस जाएंगे, मेरे को बोलेंगे कि आपने फंसा दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं जो बता रहा हूँ मैं ऑनेस्टली मैं अपना व्यू दे रहा हूँ, आप थोड़ा सा इसको देख भी लीजिए। ओके फ्रेंड्स, सॉरी अगर मेरा बात आपको बुरा लगा तो। यहाँ पे देखिए एक साइड में जाइए, एक साइड में जाके देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल सपोर्ट में चल रहा है, तो ये एक साइड का बिल्कुल सपोर्ट में चल रहा है। इस प्राइस पे अगर बाय करके चलेंगे तो कोई बुरा नहीं है, इस प्राइस पे बाय करके चलिए, ठीक है। टारगेट तो मैंने बताया हुआ उस वीडियो में, तो पहला जो टारगेट रहेगा आप इसी इसी टारगेट पे निकल जाइए, जो कि दो तीन महीने में आपको टारगेट मिल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे पहला टारगेट में आप निकल जाइए, ठीक है। अभी जो सेकंड टारगेट रहेगा ये आपका सेकंड टारगेट रहेगा, सेकंड टारगेट पे आप निकल जाइए वहाँ पे। ओके फ्रेंड्स, तो वहाँ तक का कितना गेन होता है आप देख लीजिए। यहाँ पे अभी करंट मार्केट प्राइस से अगर बाय करके चलते हैं अगर करेंट मार्केट प्राइस से बाई करके चलते हैं, यहाँ पे देखिए आपको 18-19% का गेन जो कि 2-3 महीने में मिल सकता है। ओके, अगर 6 महीना इंतजार करते हैं आपको ये गेन मिल सकता है 30% का गेन। ओके, तो आप एक बार सोच लीजिए, आप देख लीजिए। ओके, इसका लिए जो फंडामेंटल है, मैं उसका जो एनालिसिस किया हुआ है उसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, आप देख लेंगे। आप यहाँ पे देखिए ये, ये ujjivan small finance bank, उसका भी वीडियो बनाया हुआ है थॉरोली, उसको भी जाके देख सकते हैं। यहाँ पे इसका सपोर्ट प्राइस पे चल रहा है, ठीक है, ये जो सपोर्ट था ये सपोर्ट के नीचे चल रहा है, तो अभी हमें बाय करना है, ठीक है। अभी जो मिड टर्म का टारगेट है, आप 3 महीने तक होल्ड कीजिए, आराम से आपको 2-3 महीने में ये टारगेट मिल जाएगा। 2-3 महीने के उससे पहले भी मिल सकता है, लेकिन आप चलिए ठीक है, 2-3 महीने आप इंतजार कीजिए, कोई मुश्किल नहीं है। 2-3 महीने में ये टारगेट मिल जाएगा। उसके बाद में अगर थोड़ा दिन ज़्यादा होल्ड करते हैं तो आपको ये टारगेट देखने को मिल सकता है। ओके, और ये जो टारगेट प्राइस है देखिए यहाँ पे 2-3 महीने के जो टारगेट है यहाँ पे 34% का गेन है, कोई छोटा गेन नहीं है। 34% का गेन अगर 3-4 महीने में मिल जाता है, बेहतरीन गेन है। यहाँ पे देखिए 65% का जो गेन मिल रहा है आपको एक साल तक होल्ड कीजिए, आराम से आपको मिलेगा, कोई टेंशन नहीं है, बिंदास आप होल्ड कीजिए, ठीक है। STOCKMARKET आए हैं पैसा कमाने, ऐसा ही मौका आपको मिलेगा तो ऐसा ही मौका बार बार लेते जाइए, आप बार बार पैसा कमाते जाइए, ठीक है। अगर कोई आपको बोल रहा है कि ये सर इतना गिरा हुआ है क्यों ले रहा है, तो छोड़िए ना उनके बात, उनके बात पे क्यों आप जा रहे हैं। आप एक बार ट्राई करके देखिए इसका फाइनेंशियल कंडीशन में क्या बुरा है, किस बेस पे हम ले रहे हैं। तो लेना हमें उसी टाइम पे है जब 200 दिन का Moving Average का नीचे आ जाए, सपोर्ट प्राइस के पास में लेना है, तो सेल वहीं पे करना है जहाँ पे हल्ला मचता रह रहा है, जहाँ पे टीवी में न्यूज़ में चलता जा रहा है कि ब्रेकआउट तोड़ रहा है, ये तोड़ रहा है, उसी टाइम पे हमें सेल कर देना है। इतना सारा झंझट में नहीं पड़ रहा है, अपना टारगेट आ गया, पैसे निकाल देना है, मतलब सेल करके निकल जाना है। ओके फ्रेंड्स, फिर नेक्स्ट देखिए यहाँ पे bandhan bank है। bandhan bank में सात सौ रुपये में ट्रेड हो रहा था, छः सौ रुपये में ट्रेड हो रहा था, उस टाइम पे हल्ला मुल्ला चल रहा था। तो अभी देखिए, अभी इसी टाइम पे तो इन्वेस्ट करना होता है, इसी टाइम पे आप इन्वेस्ट करेंगे आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो जिस टाइम पे हल्ला मुल्ला होगा उस टाइम पे निकल जाइएगा बस, खलास, बाकी किसी का बात नहीं सुनना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बिल्कुल सपोर्ट प्राइस पे चल रहा है, अभी आप बाई करके चलिए, ठीक है। अभी आप बिल्कुल सपोर्ट प्राइस पे चल रहा है, अभी बिल्कुल बाई करके चलिए, ठीक है। जब आपको मिड टर्म का टारगेट है, आप चार सौ रुपये में कितना बार स्टॉक गया है, यहाँ पे देखिए चार सौ इक्कीस रुपये में कितना बार स्टॉक गया है, यहाँ तक आप रखिए, ज़्यादा दिन रखने की ज़रूरत नहीं है, इतना लालच भी करना सही नहीं है, ठीक है। चार सौ इक्कीस तक रखिए, चार सौ इक्कीस तक आपको फोर्टी फोर परसेंट का गेन मिल जाएगा। वो ज़्यादा दिन नहीं है, कितना महीना लगेगा, छः महीना लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा छः महीना लगेगा, ठीक है। अगर मिड टर्म में आपको निकलना है तो इस पर, इस प्राइस पे आप निकल जाइए। मिड टर्म में आप यहाँ पे थ्री फोर्टी नाइन में निकल सकते हैं। थ्री फोर्टी नाइन तक का आपका गेन कितना होता है वो भी मैं बताता हूँ। आप देखिए ट्वेंटी परसेंट का गेन अगर आपको मिल जाता है थ्री मंथ्स में, बुराई क्या है।
बहुत बेहतरीन ज्ञान है। तो ऐसा ही ज्ञान आप लेते जाइए, आपको बहुत बेहतरीन मौका है। ये सब मौका पे अगर माल नहीं उठाएंगे तो कब माल उठाएंगे? तो जब 52 वीक हाई हो जाएगा तब उस टाइम पे सारे टीवी में बोलते रहेंगे ले लो ले लो, ब्रेकआउट हो गया, ये 5000 तक जाएगा। उस टाइम पे अगर लेंगे तो हमें ही नुकसान होगा, हमें फिर बाद में फिर पछताना पड़ेगा, जैसे 700 रुपये में 600 रुपये में मुश्किल हुआ था। जिस जिन्होंने लिया हुआ है अभी फंसे हुए हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी जिन्होंने लिया होगा कितना बुरा अभी वो फंसे होंगे अभी। तो हमें इसी टाइम पे लेना होता है, Swing trade करके इस टाइम पे निकल जाना होता है। ओके फ्रेंड्स, जब एक रेंज में चल रहा होता है। तो यहाँ पे ये भी हो गया। बाकी अगर आपके पास में पैसा है, आपके पास में अमाउंट अच्छा खासा है, मतलब अभी आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, सपोज आपके पास में 20 स्टॉक लेने के लिए आपके पास में अमाउंट पड़ा हुआ है, आप ले लीजिए। यहाँ पे बजाज कंज्यूमर है, बहुत बेहतरीन शेयर है, आप ले सकते हैं। मतलब आपको लॉन्ग टर्म के लिए, सॉरी नहीं बोल रहा हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, Swing trade के लिए बोल रहा हूँ। यहाँ पे देखिए वालपूल है, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है वालपूल ले सकते हैं, बहुत बेहतरीन शेयर है, बिल्कुल आपका सपोर्ट प्राइस में चल रहा है। अस्ट्राजेनिक है, बिल्कुल आप ले सकते हैं, लॉन्ग टर्म हो या तो फिर शॉर्ट टर्म हो, कोई मुश्किल नहीं, ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए अमर राजा बैटरी, कितना बेहतरीन शेयर है, कितना अट्रैक्शन, कितना अट्रैक्टिव वैल्यूएशन में मिल रहा है। ये सारा वीडियो देखिए, आपको पता चलेगा मैं किस बेस पे बता रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको पता भी चलेगा कि मैं किस बेस पे बता रहा हूँ इसको लेने के लिए। यहाँ पे देखिए आज ले लीजिए, यहाँ पे exide battery है, बेहतरीन बेहतरीन स्टॉक यहाँ पे बताया हुआ है, आप देख लीजिए, आप अपना रिसर्च के बेस पे आप ले सकते हैं, ठीक है। इतना तो आपको भी पता है, आपने इतना दिन से वीडियो देख रहे हैं, आपको तो मालूम चल ही गया है, आप देख के उसी बेस पे ट्रेड ले सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल में नया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. Bye bye.